नमस्कार दोस्तों जिने साइंस में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों अज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ब्रीज कोर्स जो की महाराश्टा कोर्ष मेट ने सब क्लास के बच्चों के लिए लॉंच किया है उसमें से क्लास 10 का साइंस मिजर्मेंट आफ मैटर इंग्लिश मेडियम के बच्चों के लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस सेट में जो कुछ भी सॉल करके दिया है जो कुछ भी मटेरियल दिया है उसके बारे में हम बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे और इसके उपर जो कुछ भी प्र कंजर्वेशन अफ मैटर लॉफ कॉंस्टन प्रोपोर्शन अटोमिक साइज दि मास अफ अटम केमिकल सिंबॉल अफ एलेमेंट्स मॉल्युकुलर मास एंड वैलंसी यह सब चीजे इस वीडियो में और इस शीट में हम देखने वाला है रेफरेंस है आपके लिए स्टैंड कंजर्वेशन अफ मास कॉंस्टन प्रोपोरिशन अटो मेग दी इनफरेंस बेस्ट अन तो स्टेट दी मीनिंग अफ दी कंसेप्ट अफ मॉल्युकुलर मास मॉल तो रिकगनाईज और राइट सम मॉल्युकुलर फर्मुला आज अल्सो तो एक्स्पैन देम तो यह सब चीज़े यहाँ पर हमीं लर्न करनी है तो आपने नाइन्थ क्लास का बुक अगर ओपन करके देखा है पड़ा है कुछ तो उसमें एक आपको ऐसी एक फिगर दी गई है और यह पूरा एक्स्पैनेशन वहाँ पर दिया गया लौ अफ कमिकल कमिनेशन का कंपाउंड साथ फ कमिकल कमिनेशन बाइ मीन्स ओफ नोन फार्मुली ओके तो ऐसे एक आपको मटेरियल दिया गया है जिसमें सोलूशन और कैल्शियम क्लोरेट दिया है इसमें और एक छोटी सी टेस्ट यूब दी गई है यह है कौनिकल फ्लास और यह अंदर छोटी सी टेस्ट तो टेस्ट ट अलफेट एनेट यह सफूर आपको दिया गया है दोनों का जब आप वेट करोगे तो यह इस तरह से वेट 300.23 ग्राम है बाद में हम इसको थोड़ा सा टील्ट करेंगे और टील्ट करने के बाद यह इसी कोनिकल फ्लास में यह दोनों सोलूशन मिक्स करेंगे और इसको सोलूशन का कलर बदल जाएगा वरवर वाइट प्रिसिपिटेट इसमें तयार होगा बाद में हम इसका वेट करेंगे तो वेट 300.23 ग्राम आएगा ना कि वेट बढ़ेगा ना वेट डिक्रीज होगा ओके यानिकि वेट कॉंस्टेंट रहेगा विकॉज इसके ऊपर हमने एक रबर कॉर्क भी बिठाया है इसके वज़द से कोई मास बाहर नहीं जाएगा और बाहर का अंदर नहीं आएगा जो कुछ भी वेट रहेगा वो कॉंस्टेंट सेकंड सेप में वही रहेगा इन अब एक्रिवेट इस दि मास ऑफ ओरिजिनल मैटर और अधी मास अप दे म मैटर नूली फॉर्मड अज रिजल्ट और केमिकल चेंज आर एक्वाल केमिकल चेंग जो कुछ भी होगा वो सेम रहेगा इसमें इसके वज़द में कुछ भी फरक नहीं रहेगा लोग कंशर्वेशन ऑफ मैटर इन 1785 फ्रेंट सांटिस्ट अन्टोनी लवेजियर इंफर् और ड्रॉब in the масс of matter दिवरें केमिकल रियक्शन इन चेमिकल रियक्शन इसका उपर आपको एक कुछा गया है law of constant proportion, यह क्या है देखरो, the proportion by mass of the constituent elements in the different samples of the compound is fixed, यह fix होगा, यानि की change नहीं होगा, यानि कम नहीं होगा, या increase नहीं होगा, atomic size, the size of an atom is determined by its radius, उसके radius के तौर पर इसको ना पा जाता है, the size of atom is determined by its radius, अगर radius ज्यादा है, तो atomic size ज्यादा होगी, और radius, अगर atomic radius कम है, तो size of atom is also कम रहेगी, wherever, the atomic radius of an isolated atom is the distance between nucleus of an atom and its outermost orbit, the atomic radius is expressed in nanometer, nanometer में express की जाती है, atomic radius, okay, the mass of an atom, the mass of an atom is concentrated in its nucleus and it is due to the proportion P and neutrons N in it, the total number of protons and neutrons in the atomic nucleus is called atomic mass number, परावर है, the unit of atomic mass is Dalton, यही कि Dalton में इसको represent किया जाता है, Dalton मुले तो mu sine में इसको represent किया जाता है, ठीक है, अब six point देखते है, chemical symbols of element, element, the symbol of an element is either the first letter or first and second, another specific letter in its name, यहने की symbol जैसे sodium है, तो यहन A, यहने की initial letter capital होता है, और second letter small letter होता है, of the two letters, the first is written as capital letters and the second is small, the molecular mass, the molecular mass of the substance is the sum of the atomic masses of all the atoms in the single molecule of that substance, like atomic mass, molecular mass is also expressed in unit Dalton, इसको भी Dalton में एक्स्पेस किया जाता है, valency, किसको कहते हैं देखो, valency बले तो electron lane देन की हर एक atom की capacity, the capacity of an element to combine is called its valency, the number of electrons that an atom in an element gives away, takes up while forming an ionic bond, is called as valency of that element, यानि कि bond ट्यार करते हैं वक्ति electron की जो कुछ में लेंदेन करकर, दूसरे element के साथ जो कुछ भी bond ट्यार किया जाता है, उसको हम valency कहते हैं, electron lane देन की capacity, आगे देखते हैं कुछ, let's practice, practice के लिए कुछ questions दिए गए, complete the following table, तो table में क्या किया दिया है, element, atomic number, electronic configuration, valency and, valence electrons and valency, देखें, hydrogen, atomic number 1 है, electronic configuration 1, valency 1, valence electron 1 and valency 1, helium, atomic number 2, electronic configuration 2, valence electrons 2, और 0, उसी तरह से आगे का valency इसकी 0 होती है, तो आगे का एक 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 करके point यहां पर हम देखेंगे, देखो helium है, इसका atomic number 3 है, electronic configuration 2,8 है, इसका valence electrons 1 होता है, और साथी साथ इसकी valency भी 1 होती है, beryllium है, तो beryllium में atomic number 4 है, electronic configuration 2,2 है, और valence electron 2, और इसकी valency भी 2 है, उसके बाद boron 5, 2, 3, 3, तो atomic number 5 है, electronic configuration 2,3 है, valence electrons है 3 और इसकी valency भी 3, carbon atomic number 6 है, electronic configuration 2,4, valence electrons 4 और इसकी valency भी 4 होती है, और नाइट्रूजन 7, 2,5, उसके बाद 5 और valency is the 3, तो इस तरह सी यह सब चीज़े हमने यहाँ पर देखी है, उसके बाद calculate the mass of constituent element of copper oxide from the molecular formula of CuO, तो देखें, molecular formula इसका answer गा है, molecular formula of copper second oxide is Cu, the relative atomic mass of copper is 63.5 atomic mass unit, relative atomic mass unit of oxygen is 16, अगर हम इसका ratio करेंगे, है ना, ratio करेंगे, तो ratio इसका क्या आएगा, तो इसका ratio आएगा 63.55 divided by 16, तो 64, इसका मतलब 4 as 1 आएगा, 4 as 1 इसका ratio आएगा, बराबर है, इस तरह से, आगे का है, write down the cation and anines, obtained from the compound in the following chart, cation and anine, okay, sodium hydroxide है, इसके यह ने plus और OH minus है, उसके बाद QOH potassium hydroxide की plus and OH minus, CAOH taken twice है, तो CA2 plus, यहने की 2 OH यहां से liberate होने वाले है, okay, decomposition करने के बाद, 2 OH minus ions, यह इस तरह से, उसके बाद HCl, hydrochloric acid, H plus ions, chloride ions, CL minus, HVR, H plus ions and bromide ions, इसका bromide ion होगा, BR minus, HNO3, okay, तो H plus ions and NO3 minus ions, तो इस तरह से, anines and cations त्यार होते इनके, anines and cations, है ना, यह base है और यह acid है, base का इस तरह से dissociation करने के बाद, इस तरह से cations and anines बनेंगे, और acid का dissociation करने के बाद, इस तरह से anines and cations बनेंगे, आगे का पाट है, find and give the name of two scientists from the following picture and collect the information from the internet, okay, Proust, Joseph Proust है, यह scientist का नाम है, Joseph Proust, okay, the Proust is the best known as analytical chemist, particularly for his enunciation for the law of definite proportion, whatever, then the essence of the Proust law is that the chemical substance only truly combined to form the small number of compounds, each of which is characterized by the components, that combined is a fixed proportion by weight, okay, स्थीर प्रमाणाचा नियम मनु यापन याला मराठी मले, त्यान अंतर, Antoine Lawrence Lavasier, यह जो नाव काया है, इनका नेम है, Antoine Lawrence Lavasier, okay, a meticulous experimenter, revolutionized chemistry, यहने की chemistry का, the father of chemistry पे ISN को कहा जाता है, revolutionized chemistry, बोले तो chemistry में इन्होंने revolution लाया है, क्रांती लाई है इन्होंने, okay, he established the law of conservation of mass, determined that combustion and respiration are caused by chemical reactions with that named oxygen, he helped the systemized chemical nomenclature among many other accomplices, अगर इसमें अगर इसमें आता है, तो इस तरह से मैंने अभी आपको, जो एक्टिविटी सीट है, तो थर्ड एक्टिविटी सीट बहुत अच्छी तरह से यहां पर देखिए, अगर इसमें आपको कुछ डिफिकल्टी आएंगी, कुछ डाउट आएंगी तो आप यहां पर कॉमेंट करके, कमेंट बाक्स में कॉमेंट करके, आप मुझे आपके डिफिकल्टी मुझे तक पहुचा सकते हैं, अगर आप इस चानल पर नए हैं तो जल्दी से चानल को सब्सक्राइब करो, बेर आइकान दबाओ, और ये वीडियो से इमें आपको अच्छा लगा है, तो इसको लाइक करके अपने दोस्तों के लिए भी शेर करें, क्योंकि अक्सर हम अच्छी चीजे हमारे अच्छे लोगों के लिए हम शेर करते हैं, तो चलो रुकते हैं, आज के लिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, नए कंसेप्ट के साथ और नए एक्टिविटी एंड टैस्क के साथ, तो इस वीडियो के लिए अभी यहां रुकते हैं, जै हिंग, जै भारा दोस्तों, बाई बाई, थैंक यू, टीक केर.